हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर वैभव श्रीवास्तव के साथ। और जी हाँ दोस्तों, आज आपका पहला क्लास है, यानी कि सबसे पहली क्लास है आपकी किसकी, तो जी हाँ IDBI के बैंकिंग अवेयरनेस के। और दोस्तों आज हमने पॉइंट आउट करके आपसे कुछ टॉपिक हमने लिखवा रखा और उसी से रिलेटेड एमसीक्यूज यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वेरी वेरी गुड इवनिंग दोस्तों, आ जाइए फटाफट। हाय रुचि, हेलो हिमांशु भाई, हर्ष, पूजा, सबको भाई Radhe Radhe, very very good evening. Mahadev भैया आ जाओ जल्दी जल्दी सबके सब लोग, और हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहां से ढेर सारी बातें करने वाले हैं और क्वेश्चन को अपडेट भी करने वाले हैं, ठीक है। तो आ जाओ यार। हाय रानी, हेलो बच्चे, हाय साध्वी, हेलो हाय। तो आप सभी का स्वागत है भाई। एक बार कौन कौन आ गया, हाय हेलो करते हैं और स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। और दोस्तों आपको बता दें, आपको क्लासेस डेली 5 पीएम पर चलेंगी इसी टाइम पर, ठीक है, जैसा कि हमने बता रखा है 5 टू 5:30, 5 टू 5:40 या 5:45 ऐसे आपकी क्लासेस होती रहेंगी डेली के डेली, ठीक है। आपको 5 बजे वाला स्लॉट बुक करके रखना है जीए के लिए। Hi full, hi Murmu ma'am, hello, very very good evening बच्ची। राज भाई good evening, good evening Manisha and Dominic good afternoon. दोस्तों सबसे पहले आपको हम बता दें कि अगर आपने अड्डा का ऐप इंस्टॉल कर रखा है तो अच्छी बात है, नहीं कर रखा तो ऐप इंस्टॉल कर लो। जो नए दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। और दोस्तों आपको बता दें, आपको इसका सारा, ये सारा कुछ टेलीग्राम पर मिलेगा और टेलीग्राम ग्रुप का नाम है वैभव सर बैंकिंग अवेयरनेस। याद रखना, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगा और टेलीग्राम ग्रुप का नाम है वैभव सर बैंकिंग अवेयरनेस। क्या है? Vaibhav sir banking awareness. आप इस ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो सर्च करके टेलीग्राम पर। Okay, hi Bhavani ma'am, good afternoon, good evening बच्चे। और सबसे पहले क्वेश्चन को मूव करते हैं दोस्तों, और सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर रहा ये क्वेश्चन क्या है? A money deposited at a bank that can not be withdrawn for present fixed period of time is known as. दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब देना आप लोगों ने, क्या बैंक में जमा किया धन जिसे वर्तमान निश्चित अवधि के लिए वापस नहीं लिया जा सकता, इसके रूप में जाना जाता है। जी हां हर्ष, प्लीज बोलिए। मनीषा मैम आपको बता दें कि बेटा करंट अफेयर्स की बात करें तो करंट अफेयर आपका last 4 month more than sufficient होगा आईबी, स्पेशली आईबीपीएस आरआरबी के लिए, ठीक है। तो अभी से इनफैक्ट आप तैयारी करना स्टार्ट कर दो। चार, चार महीने तो बिल्कुल अच्छे से याद होना चाहिए। और दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या है? It's correct answer देखो यहां पे क्या पूछा हुआ है, money deposit can not be withdrawn, यानी कि विड्रॉ नहीं कर सकते हो एक सर्टेन टाइम के लिए। तो दोस्तों it's correct answer is term deposit. आपको यहां पे समझते चलना है, हमारे यहां अगर पूछा जाए टाइप्स ऑफ अकाउंट में, टाइप्स ऑफ अकाउंट, अकाउंट कितने प्रकार के होते हैं? तो हम लोग बोलते हैं सर चार प्रकार के। कौन कौन सा? एक होता है कासा और एक होता है राफा। कौन सा? एक होता है कासा और एक होता है राफा। CASA stand for current account saving account, ठीक है, और राफा स्टैंड फॉर आरडी और एफडी, ठीक है। करंट अकाउंट को बोला जाता है दोस्तों डिमांड डिपॉजिट अकाउंट। क्या कहा जाता है? डिमांड डिपॉजिट अकाउंट, ठीक है। और राफा को क्या कहा जाता है? टर्म डिपॉजिट या फिर टाइम डिपॉजिट अकाउंट। क्या कहा जाता है? टर्म डिपॉजिट या टाइम डिपॉजिट अकाउंट। किसको? राफा को। बोलो क्लियर है कि नहीं? तो दोस्तों ये चीजें आपको याद रखना है। जी हाँ हर्ष, ऑफ कोर्स मेरे भाई, जनवरी से कर लोगे तो कोई बात का टेंशन ही नहीं, पूरा का पूरा। लेकिन हर्ष आपको बता दें, जनवरी से अगर आप करोगे तो बहुत सारे जगहों पर आपको कंफ्यूजन होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे अपॉइंटमेंट चेंज हुए हैं अभी, ठीक है, बहुत सारे अपॉइंटमेंट चेंज हुए हैं, बहुत सारे रूल चेंज हुए हैं, तो वो आपको वहां पे कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा, कहीं ना कहीं दिमाग में ये लगेगा कि अरे यार वहां पे तो इस महीने में ये पढ़ा था, इस महीने में ये है, तो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगी। इसीलिए बहुत ज़्यादा आपको अपडेट करना है, छह महीने अपडेट कर लो, सात महीने कर लो, लेकिन हम नहीं कहेंगे, देखो आपके ऊपर डिपेंड करना, आपका कंसर्न है, जनवरी से पढ़ लोगे तो बेहतर ही है, लेकिन कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगी, वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जी हाँ मनीषा, अप्रैल टू अगस्त, जी हाँ। तो दोस्तों ये आपको याद रखना है। यहां पे क्या पूछा हुआ है? कैन नॉट बी विड्रॉन, नहीं विड्रॉ कर सकते। तो दोस्तों टर्म डिपॉजिट्स में एक particular term and condition mention किया गया है, ये याद रखना है। कोई नहीं राज, हम आपको शेयर कर देंगे भाई ग्रुप में, आपको ग्रुप ज्वाइन करके रखना है जो हमने ग्रुप बताया है। आ, अर्पित मेरे भाई, बिगिनर्स के लिए अभी हम बता रहे हैं, डोंट वरी, अभी क्लास कर लो। देखो बिगिनर्स के लिए ही बिल्कुल बेसिक से क्लास ही अपडेट करवा रहे हैं आपका। ये आप क्लास करो यहाँ पे वाईटी पर, अगर आप पेड बैच ज्वाइन कर सकते हो तो पेड बैच ज्वाइन कर लो, क्योंकि बिगिनर्स के हिसाब से ही क्लास करेंगे हम पेड बैच में, ठीक है। जो हमारे दोस्त शुरू से ही स्टार्ट कर रहे हैं इनफैक्ट, ठीक है, जो बिगिनर हैं उनके लिए सबसे बेस्ट होगा। और जी हाँ, बैंकिंग अवेयरनेस की बुक आप ले सकते हो यार, आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है आपका। ये आज इनफैक्ट बुक के ऊपर ऑफ भी है, तो आप ये बुक, अभी हम इस बुक के बारे में आपको बताते भी हैं, तो आप देख लेना, ठीक है। तो फिलहाल बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है, which of the following committee recommended the setting up of ATM. दोस्तों लास्ट ईयर में क्वेश्चन आया था ATM से, गाइस प्रीवियस ईयर यानी कि लास्ट ईयर की बात करें, लास्ट ईयर में ऐसे क्वेश्चन थे ATM से, ठीक है। ग्रुप का नाम है Vaibhav sir banking awareness, Telegram group search करना, वैभव सर बैंकिंग अवेयरनेस। और दोस्तों यहां पे अभी हम इसका आंसर बता रहे हैं। क्वेश्चन क्या है आपका कि किस किस ATM किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे लगाया जा गया था सबसे पहली बार, ठीक है। तो आपको दोस्तों ये याद रखना है क्या, ठीक है, ATM की बात करें, ऑटोमेटेड टेलर मशीन, क्या नाम है? Automated teller machine, automated teller machine, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ये किस आ, दोस्तों ये किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था? तो ये कमेटी का नाम है रंगराजन कमेटी। ऑप्शन सी यानी कि रंगराजन कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया। कौन सा? तो दोस्तों आपको ये याद रखना है ATM. गाइस ATM कितने प्रकार के होते हैं? अगर सबसे पहले ATM की बात करें 1986, सेम यही क्वेश्चन आया था 1986 में। सबसे पहला ATM किसने लाया था? एचएसबीसी ने। थोड़ा क्वेश्चन को घुमा के लाया गया था। तो दोस्तों HSBC Hong Kong Shanghai bank corporation, ठीक है। तो दोस्तों ये ध्यान रखना आप लोगों ने, ये आपको याद रखना। और सबसे पहली यानी कि किस कमेटी ने रिकमेंड किया था? सी रंगराजन। दोस्तों इसी कमेटी ने रिकमेंड किया था किसको? फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए इंडिया में क्या स्टार्ट किया था? फाइनेंशियल इंक्लूजन यानी कि वित्तीय समावेशन को भी इसी कमेटी ने रिकमेंड किया था। गाइस बात करें अब बाकी के ऑप्शंस की, मल्होत्रा कमेटी के रिकमेंडेशन पे IRDAI and banking insurance, bank insurance जिसको बोलते हैं ना बैंक इंश्योरेंस, बैंक इंश्योरेंस इसी कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था। नरसिम्हन कमेटी के रिकमेंडेशन पे लाया गया था मेरे दोस्तों आरआरबी एंड बैंकिंग रिफॉर्म। और क्या लाया गया था? बैंकिंग रिफॉर्म्स, ये याद रखना। उर्जित आर पटेल कमेटी के रिकमेंडेशन पे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को लाया गया था। तो दोस्तों ये चीजें आपको याद रखनी है। क्या? तो आपको बता दें आईआरडीआई बैंकिंग बैंक इंश्योरेंस ये मल्होत्रा कमेटी, ठीक है। आरआरबी और बैंकिंग रिफॉर्म किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे? नरसिम्हन कमेटी के रिकमेंडेशन पे। रंगराजन कमेटी के रिकमेंडेशन पे क्या लाया गया था? ATM, ATM और फाइनेंशियल इंक्लूजन, ये याद रखना, फाइनेंशियल इंक्लूजन रंगराजन कमेटी। और उर्जित आर पटेल कमेटी के रिकमेंडेशन पे क्या लाया गया था? तो दोस्तों आपको याद था मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। बोलो क्लियर है यार? और एग्जैक्टली अब यहां पे आप देख सकते हो RV Gupta, Kisan credit card, B Sivaraman, NABARD, Hilton Young commission जिसको रॉयल कमीशन कहते थे आरबीआई, ठीक है, गोरेवाला कमेटी एसबीआई। तो वैसे बहुत सारे नाम आते हैं, आपको बहरहाल ये ध्यान रखना है। क्लियर है यार? नेक्स्ट पॉइंट मूव करते हैं दोस्तों, अगले क्वेश्चन को चलते हुए टू। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा है, commercial banks maintain which type of which type of accounts with Reserve Bank of India. यार सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फटाफट जवाब दीजिएगा। कोई भी कॉमर्शियल बैंक आरबीआई के पास इनमें से किस टाइप का अकाउंट रखता है? ठीक है, तो आपको जवाब देना है saving accounts, current accounts, RD या they can not maintain account with RBI या नन ऑफ द अबव। फटाफट जवाब दीजिएगा। कोई भी commercial bank, hi Preeti, very very good evening बच्चे। और निक्की मैम नहीं बच्चा, डी दिल्ली पुलिस में नहीं आएगा बाबू।
हर्ष आपका क्वेश्चन, अब क्वेश्चन का आंसर ही दिलवा लो या तो पढ़ ही लो यार, अब क्या ही कर लें, पहले ये देख लो ना आपका डाउट अभी हम लास्ट में लेंगे तो हम आपसे डिस्कस करेंगे। दोस्तों it's correct answer is current account, ठीक है। Current account, current account open करता है किसके पास? आरबीआई के पास। कौन? तो कोई भी इस कॉमर्शियल बैंक हमारा, ठीक है, ये याद रखना है। एक और अकाउंट होता है लेकिन वो अभी यहां नहीं पढ़ना है, वो जब हम लोग पढ़ेंगे मनी मार्केट तब पढ़ेंगे, ठीक है। अगला question, saving account and current account normally called. यार बहुत इजी क्वेश्चन है। जी हाँ दीपक भाई, बस पांच मिनट मेरे को दीजिए, हम आपको इन्फॉर्म करते हैं इस पब्लिकेशन की बुक आप कैसे परचेज कर सकते हो और मैक्सिमम कैसे डिस्काउंट ले सकते हो, यानी कि और कम में कितना पड़ सकता है आपका। दोस्तों saving account and current account normally called किस नाम से जाना जाता है? हाय सम, आ, शम्स खान साहब, गुड इवनिंग मेरे भाई, फटाफट जवाब दीजिएगा। क्वेश्चन क्या है कि saving account and current account, ठीक है, नॉर्मली किस नाम से जाना जाता है? Term deposit, demand deposit, time deposit, withdraw account या फिर none of the above. Saving and current की बात की जा रही है तो सेविंग एंड करंट यानी कासा, कासा को हम लोग क्या बोलते हैं? Demand deposit account. ऐसा अकाउंट जो हमारी मांग, हमारी नीड, हमारी नेसेसिटी पर हमें पैसा दे दे यार, नोन एज क्या? Demand deposit account. वो कौन सा हुआ? Option B is the correct answer, option B. बोलो क्लियर है यार, हाँ या ना? नेक्स्ट पॉइंट, अगला question, what is the minimum age to open saving account? Guys minimum age क्या होता है सेविंग अकाउंट को ओपन करने का? दोस्तों what is the minimum age to open saving account? Minimum age क्या होता है सेविंग अकाउंट को ओपन करने का? 21 साल, 15 साल, 10 साल, 18 साल या फिर none of the above. Anyone दोस्तों, what is the minimum age to open saving account? बोलो 21, 15, 10, 18 या फिर none of the above. Super hero का जवाब आ रहा है 18। देखो बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन, बेसिक बैंकिंग है, टाइप्स ऑफ अकाउंट, लोन और हमने ATM से डिस्कस करने वाले हैं आज, यही तीन टॉपिक रहेगा आपका। और दोस्तों एग्जैक्टली वेरी वेरी गुड मेरे दोस्तों, it's correct answer is option C, 10 years, यानी कि दोस्तों 10 साल होगा मिनिमम एज क्या करने का, सेविंग अकाउंट को ओपन करने का मिनिमम एज क्या होगा, इट्स 10 इयर्स। ये याद रखना यार आप सभी लोग, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट पॉइंट को मूव करते हैं दोस्तों। अगला पॉइंट क्या है, on which basis bank calculate interest amount on saving deposit. दोस्तों बैंक कैलकुलेट करता है इंटरेस्ट अमाउंट सेविंग डिपॉजिट पर, इनमें से किस बेसिस पर? दोस्तों आपका क्वेश्चन है weekly basis, monthly basis, daily basis, quarterly basis या फिर नन ऑफ the above.
जवाब दीजिएगा। इनमें से बैंक कैलकुलेट करता है इंटरेस्ट अमाउंट किसके ऊपर? सेविंग डिपॉजिट अकाउंट। आपके पास सेविंग डिपॉजिट अकाउंट है, ठीक है, आपके पास सेविंग डिपॉजिट अकाउंट है, आपके अकाउंट के ऊपर आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा किस बेसिस पर? अब आपके सामने देखो, एक होता है इंटरेस्ट कैलकुलेट, एक होता है इंटरेस्ट कैलकुलेट और एक होता है क्रेडिटेड, ठीक है। तो credited bank to bank vary करता है, वेरी बैंक टू बैंक, यानी कि निर्भर करता है बैंक और बैंकों के बैंक, बैंक के ऊपर, ठीक है। अब यहां पर कैलकुलेट करने की बात आती है तो दोस्तों it's correct answer is daily product basis. कहीं कहीं ये लिखा होता है क्या, डेली, ऐसे आता मेरे भाई, डेली प्रोडक्ट बेसिस। गाइस याद रखना डेली प्रोडक्ट बेसिस, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। ये आपका ये लिखा होता है कि सेविंग डिपॉजिट पर कैलकुलेट होता है। क्लियर है? को आप, आपका ऑप्शन गलत नहीं होगा, डेली, डेली बेसिस या डेली प्रोडक्ट बेसिस। क्लियर है? ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट मूव करते हैं यार। देखो क्वेश्चन पढ़ो और खुद जवाब दो, यह हमेशा याद रहेगा आप लोगों को। अगला question, what is the minimum period in fixed deposit account? बेटू फिक्स्ड डिपॉजिट की बात करें, ठीक है, फिक्स्ड डिपॉजिट की बात करें, इसका मिनिमम पीरियड पूछा जा रहा है। फिक्स्ड डिपॉजिट मतलब मिनिमम एंड मैक्सिमम, ठीक है। अच्छा गाइस, अगर हम यहीं पे टर्म डिपॉजिट वर्ड यूज कर देते, यहां पे टर्म डिपॉजिट, तो टर्म डिपॉजिट में आपका नाम आ जाता है एक फिक्स्ड डिपॉजिट और एक हो जाएगा रिकरिंग डिपॉजिट, यानी जिसको हम लोग बोलते हैं आरडी। क्या बोलते हैं? RD, recurring deposit. मम्मी लोग बोलती है ना, अरे बिटिया के नाम पे आरडी करवाई था, करवाई दे, शादी तक कुछ अच्छा पैसा मिल जाए। एक गाँव में बोलते हैं ना स्टेटमेंट, ये हम लोग अभी अभी इस बार गांव में गए थे तो हमने सुना था किसी के मुंह से, बगल वाली चाची थी, मेरे को याद आई थी, ठीक है। तो रिकरिंग डिपॉजिट गाइस, जिसको बोलते हैं हिंदी में आवर्ती जमा खाता, ठीक है। तो इसका और इसका, इसका मिनिमम क्या होता है और इसका मैक्सिमम क्या होता है, और इसका मिनिमम क्या है, इसका मैक्सिमम क्या है, ठीक है। तो दोस्तों आपको याद रखना है मिनिमम क्या होगा, इसका मिनिमम होगा सेवन डेज, किसका? फिक्स्ड डिपॉजिट का, जिसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग सावधि जमा खाता। क्या बोलते हैं? सावधि जमा खाता। इसको बोलते हैं बेटू आवर्ती जमा खाता। क्या बोलते हैं हम लोग? आवर्ती जमा खाता। इसको बोला जाता है सावधि, स अवधि, सावधि, स अवधि। स मतलब निश्चित, अवधि मतलब टेन्योर, एक सर्टेन टेन्योर के लिए। आवर्ती जो रुक रुक के हो, एक सर्टेन डेट को एक कवर करे डिफरेंस को, वो कुछ। तो दोस्तों इसका सेवन डेज और मैक्सिमम इसका क्या होगा? टेन इयर्स। किसकी बात की जा रही है? ये एफडी की बात की जा रही है, एफडी की बात की जा रही है, गौर कीजिएगा। और ये आरडी की बात की जा रही है, जिसको हिंदी में बोलते हैं आवर्ती रिकरिंग डिपॉजिट, रिकरिंग डिपॉजिट। इसका मिनिमम है मेरे लाल आपको याद करना है सिक्स मंथ्स, और यार व्हाट अबाउट मैक्सिमम? तो गाइस इट्स टेन इयर्स। मैक्सिमम क्या होगा? दस साल। अब देखो यहां मुद्दे की बात, पते की बात, जो सबसे ज्यादा उलझाता है क्वेश्चन ये आ जाएगा, कि what is the minimum amount. चलो ये तो ये तो हो गया आपका, किसका पूछा, minimum deposit, minimum deposit period fixed deposit का ऑप्शन ए, ठीक है। मिनिमम आरडी का पूछ लेता अगर यहां पर तो आरडी का हो जाता क्या, सिक्स मंथ हो जाता आरडी वाला, ठीक है। बट एफडी का पूछा तो एफडी सेवन डेज होगा, option A is the correct answer. लेकिन क्वेश्चन यहां पे ये आ जाए कि भैया what is the minimum amount, guys what is the minimum amount of FD, minimum amount. दोस्तों कोई भी कोई जवाब दो, what is the minimum amount of FD, minimum amount क्या है एफडी का, किसी को idea? Minimum amount of FD, ठीक है, किसी को आइडिया? जी हाँ बता रहे हैं दीपक भाई, बता रहे हैं, बता रहे हैं दीपक भाई। देखो ये एस पब्लिकेशन की बुक है सारी, ठीक है। देखो अभी आप देख लो जिसकी भी है, ये अब यहाँ पे बगल में रखी हुई है, हम याद दिखा भी दे रहे हैं। देखो एस पब्लिकेशन की पब्लिकेशन की बुक है, इसमें पांच पूरे किट हैं, ठीक है। इस पांच किट को आप ऑर्डर कर सकते हो। आपको जाना है पहले अड्डा के ऐप पर, ऐप पर मोबाइल में अगर ऐप है, ऐप के स्टोर में जाना आप, आप दीपक भाई आपको सुन लो जल्दी से, आपको जल्दी है, आप स्टोर पर जाना, स्टोर में जाना, बुक, बुक पर जाना और बुक पे जाके आप एस प्राइम पब्लिकेशन करके आएगा, प्राइम समथिंग कुछ करके होगा, या फिर एस पब्लिकेशन की बुक आप ढेर सारी पड़ी होगी, वहां पे जाना और कोड लगा देना। देखो वहां पर कोड आपको Y three zero seven S code लगाना है, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट ऑफ मिल जाएगा थ्री जीरो सेवन एस कोड, ठीक है। आपको बुक और टेस्ट सीरीज के लिए, इनफैक्ट आज बुक के ऊपर ऑफ भी है, जितने भी लोग बुक लेना चाह रहे हैं आपको बता दें आज बुक के ऊपर ऑफ भी है, तो आप ग्रैब कर सकते हो मैक्सिमम डिस्काउंट। 307S code लगाना है, एस फॉर श्रीवास्तव, ऐसे याद रखना, वाई थ्री जीरो सेवन एस, ठीक है। ये कोड लगा के आप ग्रैब कर सकते हो। तो फिलहाल आपको याद था, हम यह क्वेश्चन किए थे कि मिनिमम, मिनिमम अमाउंट क्या है, ठीक है, मिनिमम अमाउंट। तो बेटू मिनिमम अमाउंट आपको याद था इट्स वन थाउजेंड। और किसी दोस्त ने बैंकिंग चैनल ने पूछा सर काला नमक महोत्सव, बेटू काला नमक महोत्सव यूपी में मनाया जाता है, एक चावल की प्रजाति है ब्लैक राइस, काला नमक, ठीक है। इसको ये देवरिया और कुशीनगर साइड एरिया जो है, जो वो वाला एरिया महाराजगंज वाला एरिया, वहां पर इस काला नमक श्रावस्ती, वहां पर एक काला नमक जो चावल है बहुत ज्यादा उगाया जाता है, तो वहीं पर एक फेस्टिवल होता है काला नमक फेस्टिवल, ये याद रखना आप लोगों ने, ठीक है। द बैंकिंग चैनल सर, तो यूपी किया जाता है सर, यूपी में याद रखना। हाय रिया, हेलो बच्चे। नेक्स्ट पॉइंट यार, अगला क्वेश्चन बेटू जवाब दीजिएगा, which option not belong to the primary function of bank guys? हाँ लब्बू फरसवान सर, एग्जैक्टली सर मनाया, हमने क्या बोला, ये पूरे रीजन में ही चावल पैदा होता है, इस प्रजाति का चावल बहुत ज्यादा उगाया जाता है, पूरा आपको धान ही देख के आपको लग जाएगा ब्लैक कलर का, ठीक है। तो आते हैं दोस्तों ब्लैक सॉल्ट राइस, जी हाँ रुचि मैम, हाँ काला नमक, काला नमक चावल, ऐसे नाम ही है रुचि उसका, काला नमक चावल। देखो अगर आप ब्लैक राइस करोगे, देखो ब्लैक राइस कहोगे ना, प्रॉपर ब्लैक राइस, तो ये हो जाएगा आपका मणिपुर में चला जाएगा, मणिपुर में चला जाएगा, ठीक है। ऐसे काला black salt rice, black salt rice इसका नाम ही है। अगर आप भाई कैसे काला नमक चावल को क्या कहोगे, ब्लैक साल्ट राइस ये बोलोगे आप, तो आप ये जा सकता है यूपी में, ऐसे याद रखना, स्टेट पूछेगा यूपी और वहां पर तो। अच्छा क्वेश्चन दोस्तों, which option not belong to the primary function of bank. बेटू primary function of bank, primary function की बात करें तो देखो बैंकों के जो दो फंक्शन है, तो एक है प्राइमरी और एक है सेकेंडरी। यार प्राइमरी फंक्शन की बात करें मेरे शेरों, तो आप ऐसे समझना, प्राइमरी फंक्शन में दो, एक होता है एक्सेप्ट डिपॉजिट, एक होता है एक्सेप्ट डिपॉजिट और एक होता है मेरे शेर ग्रांट लोन। देखो ये लास्ट ईयर पैटर्न पे क्वेश्चन बना रहे हैं, पिछले साल का जो पैटर्न था, काला घोड़ा फेस्टिवल, काला घोड़ा आर्ट फेस्टिवल है, ये महाराष्ट्र मुंबई का है बैंकिंग, ठीक है, ये आपको याद रखना है। यहां पे क्या ग्रांट दोस्तों, ग्रांट लोन, अगर लोन की बात करें तो दोस्तों लोन में आपका देखो ये दो होते हैं। अब यहां पे क्या है, which option not, not belong to the primary function of bank, primary function से नहीं बिलोंग है, तो एक्सेप्ट डिपॉजिट में चार, कासा राफा, current account, saving, saving current, educational loan, loan वाला भी किसमें है आपके प्राइमरी फंक्शन में, यानी लोन भी चला जाएगा। कौन सा नहीं बिलोंग करता बच्चा एक, it's option D. Debit card आपके किस फंक्शन में काउंट होगा, सेकेंडरी फंक्शन में होगा। और यहां पूछा हुआ है जो प्राइमरी में रिलेट नहीं करता, तो ये याद रखना आप लोगों ने। क्लियर है? बैंकिंग चैनल चेक कर रहे हो या फिर सच में तुमको जरूरत है पूछने की, सच में तुम्हें नहीं पता है? अरे थेथर लोग, चलो तो ये आपको याद रखना है। क्लियर है यार? नेक्स्ट पॉइंट, अगला क्वेश्चन बेटू आपके स्क्रीन पर ही है, चूज रॉन्ग ऑप्शन। देखो ये फंक्शन ऑफ बैंक है, याद रखिएगा, फंक्शन ऑफ बैंक से क्वेश्चन आए हुए थे, गौर कीजिएगा दोस्तों। क्वेश्चन है choose wrong option related to secondary function of bank, जवाब दो। चूज रॉन्ग ऑप्शन, ठीक है, related to secondary function of bank. Divyansh कोई इशू नहीं है, तैयार है मेरे भाई, वेरी गुड वर्षा, ग्रेट। बेटू देखो यहां पर पूछा हुआ है रॉन्ग ऑप्शन को सेलेक्ट करना है रिलेटेड टू सेकेंडरी फंक्शन। अब देखो प्राइमरी आपने देख लिया, अब सेकेंडरी फंक्शन की बात करें, सेकेंडरी फंक्शन में आपका क्या आ जाता है, एक फंक्शन होता है एजेंसी फंक्शन। कौन सा फंक्शन हो जाता है, एजेंसी फंक्शंस, ठीक है, एक हो जाएगा एजेंसी फंक्शन, एक हो जाएगा आपका मेरे दोस्तों यूटिलिटी फंक्शंस। क्या, यूटिलिटी फंक्शंस।
ये आपका रहा एक एजेंसी और एक यूटिलिटी। अगर एजेंसी वाले की बात करें, एजेंसी में आ जाता है transfer of funds, transfer of funds, ठीक है, collection of cheque, collection of cheque, ये सारे नाम आ जाते हैं, ईटीसी हम लिख दे रहे हैं। यूटिलिटी में आ जाएगा आपका लॉकर फैसिलिटी, लॉकर फैसिलिटी, ठीक है। अब देख लो, अब यहां पे क्वेश्चन है रॉन्ग ऑप्शन सेलेक्ट करना है जो सेकेंडरी फंक्शन नहीं हो। तो एजेंसीज वर्क, जी हां भैया एजेंसी फंक्शन आएगा, जी हां। लॉकर फैसिलिटी, जी हां लॉकर फैसिलिटी आपके यूटिलिटी फंक्शन में आएगा। मॉर्गेज क्या होगा? मॉर्गेज यानी कि क्या? लोन, और लोन वाला हमने कहां पर पढ़ा था? प्राइमरी फंक्शन में। ट्रांसफर ऑफ फंड्स किसमें है? Transfer of funds agency function का फंक्शन है, यानी कि तीन तो हो गए सेकेंडरी में, और रॉन्ग ऑप्शन करना है जो सेकेंडरी में नहीं है। Option C is the correct answer, ठीक है, ये आपका आंसर होगा आपका। बोलो क्लियर है? रितु मैम बेटा टॉपिक वाइज हम आपका कंप्लीट कराएंगे बैच में, आप देखो परचम बैच ज्वाइन कर लो। देखो अच्छा ओके सैकत बताते हैं। देखो एजेंसी फंक्शन वो होता है सैकत भाई, ऐसे समझना जो आप किसी के साथ, आप कहते हो ना एलआईसी का एजेंट आया है, यानी कि हमारे और एलआईसी के बीच में बिचौलिए का काम कौन कर रहा है? एजेंट। उसके द्वारा किया हुआ काम एजेंसी फंक्शन कहा जाता है। जो बैंक ऐसे काम करते हैं वो एजेंसी फंक्शन होते हैं। जैसे हमारे बिहार पर बैंक ट्रांसफर करता है पैसा, हमारे बिहार पर बैंक बिजली का बिल पे करता है, वो हमारे एजेंसी फंक्शन में आएगा। लॉकर फैसिलिटी, आप लॉकर में क्या रखते हो? तो हाँ हाँ श्रुति अभी परचम टू लेके आ रहे हैं बेटा हम, जिसमें करंट और स्टैटिक ही होगा, ओनली करंट और static, proper basic to advance with MCQs with detailed, सारा कुछ करा रहे हैं आपको, जो आपके आरआरबी के लिए रामबाण होने वाला है। Dedicated to RRB and dedicated to आपका एसबीआई अगर आ गया तो, अगर आगे का एग्जाम रहा तो, उन सब के लिए। लॉकर क्या होता है भाई, भाई आपके घर में ज्वेलरी है, सोना चांदी जो भी है, आप क्या कर सकते हो, बैंक में एक जगह मिलेगा छोटा सा, वहां पर जाके रख सकते हो सोना चांदी को, ठीक है। तो वो लॉकर फैसिलिटी, बैंक उसके लिए हमसे रेंट लेता है, हमसे सालाना रेंट लेता है अपने बैंक में छोटा सा लॉकर देने के लिए, ठीक है, वो चीजें याद रखनी है। अब एक आता है तो दोस्तों ट्रांसफर ऑफ फंड्स, पैसे का हस्तांतरण करना। मॉर्गेज, मॉर्गेज मतलब लोन के बिहाफ पर जब सिक्योर्ड लोन लेते हो, यानी कि आप बैंक से लोन लिए, बैंक के बिहाफ पर अपने घर का पेपर रख दिया किसके पास? बैंक के पास, यानी कि ऐसी संपत्ति जो इमूवेबल हो बैंक के पास रखे तो वो हमारा मॉर्गेज कहा जाता है, ठीक है। अब देखो, अब ऐसे समझ लो आप, मेरी बात समझना, यहां पे हम थोड़ा हटा रहे हैं यहां पे, अब मेरी बात गौर से सुनना, हम ओफो सॉरी, अब देखना इसका आंसर क्या होगा। अरे यार ये हो क्या रहा है भाई, एक मिनट, हाँ इसका आंसर होगा मॉर्गेज, ठीक है। अब आप समझना, हम 2013 पीओ के इंटरव्यू में मेरे से क्वेश्चन किया गया था, डेबिट कार्ड सेकेंडरी फंक्शन में आता है श्रीकांत भाई, ठीक है। तो इधर देख लो जी हाँ, डोमिनिक कुजूर सर, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है सर। हिंदी और इंग्लिश जो लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करना है सर आप सेलेक्ट कर सकते हो मेरे भाई, ठीक है। मेरी बात गौर से सुनना, देखना बेटू, आपका क्वेश्चन आया था 2013 के इंटरव्यू में, मेरे से पूछा गया था प्लेड एंड मॉर्गेज, मॉर्गेज में अंतर क्या है, इन दोनों का अंतर क्या है। तो बेटू देखो, बैंक है ये, हमने आपको इनफैक्ट समझाया भी होगा जो हमसे क्लास किया होगा, ये कस्टमर है, बैंक है, ये कस्टमर है, ठीक है। बैंक, आ, बैंक ने कस्टमर को लोन दिया, बैंक ने इस, कस्टमर ने इसके बिहाफ पर अपने घर का पेपर रख दिया, किसके पास, बैंक के पास। ये लोन किस टाइप का लोन है, ये लोन है आपका सिक्योर्ड लोन है। कौन सा लोन है, ये सिक्योर्ड लोन है आपका। सिक्योर्ड लोन मतलब सुरक्षित ऋण, सुरक्षित ऋण ये आपको याद रखना है। सुरक्षित ऋण का मतलब क्या है, ऐसा लोन, ठीक है, ऐसे लोन यानी कि जिसकी रिकवरी करनी आसान हो, क्या करनी आसान हो, जिसका रिकवरी करना आसान हो, वो हमारा कौन सा लोन होगा, सिक्योर्ड लोन होगा। कहने का मतलब अगर हमने बैंक को पैसा नहीं चुकाया तो हमने जो बैंक के पास सिक्योरिटी रखी है वो बैंक बेच के हमारी अपने लोन की रिकवरी कर लेगा। तो ऐसे जगह पे सिक्योरिटी दो टाइप के होते हैं, एक प्लेज और एक मॉर्गेज। ऐसे समझना, प्लेज का मतलब होगा ऐसा एसेट रखो बैंक के पास जो मूवेबल हो, जो मूवेबल एसेट हो, जैसे ज्वेलरी, गोल्ड, क्या है, एक जगह से दूसरे जगह मूव कर सकते हैं। तो अगर हमने बैंक के पास कोई मूवेबल एसेट रखा है उस लोन के बदले, तो उसको हम लोग बोलेंगे बैंक को हमने प्लेज किया है। अगर दोस्तों वहीं पर हम इमूवेबल एसेट रख देते हैं, इमूवेबल एसेट रख देते हैं, उसको हम लोग बोलेंगे हमने बैंकों को, बैंक को क्या किया है, मॉर्गेज किया है। मॉर्गेज मतलब हमने बैंक के पास कोई फिक्स्ड एसेट रखी है, जैसे घर का कागज, जमीन हमने रखा है बैंक के पास, कल को हम लोन नहीं चुका पाए तो हमारी जमीन को बेच के बैंक अपनी रिकवरी कर लेगा। तो ऐसे कि आपको ये याद रखना है। क्लियर है गाइस? ठीक है दोस्तों, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। नेक्स्ट पॉइंट, अगला question, for using the safe deposit locker facilities the bank customer pays. दोस्तों using safe deposit, guys safe deposit locker facility के लिए बैंक कस्टमर क्या पे करता है, अभी जस्ट हमने आपसे डिस्कस किया कुछ देर पहले। देखो गाइस, जो साउथ इंडियन के एस्पिरेंट्स हैं, कैंडिडेट्स हैं, उनको हम बोलेंगे गाइस आप bankersadda यानी बैंक, आप कैरियर पावर वाले चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, वहां पर इंग्लिश में क्लासेस भी चलती है, इन चाहे इंग्लिश की हो। देखो यहां पर बेटू आपके नॉर्थ वाले कैंडिडेट ज़्यादा हैं, I understand आपकी बातें समझ सकती हैं, और यहाँ पर वो फ्लो नहीं आ पाएगा, तो आप प्रॉपर इंग्लिश वाले के लिए आप इंग्लिश के चैनल वाले को ज्वाइन कर सकते हो। वहां पर भी एक सर हैं जहां पर प्रॉपर इंग्लिश में जीए बताएंगे आपको, ठीक है, एक बार विजिट कर सकते हो, आपका कंसर्न है, डोंट वरी। यहां पे अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप प्लीज, अ, कैरी करो डेली के डेली। हम daily five, five, five P M पर आपसे आते हैं। एग्जैक्टली, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ मुकुल, दोस्तों आपको याद ना रेंट ऑन लॉकर, एग्जैक्टली यार, वेरी गुड। दोस्तों आपसे क्वेश्चन है, अगर लॉकर में कल को रॉबरी हो जाती है, अगर लॉकर में रॉबरी हो गया, ठीक है, रॉबरी हो गया, तो ऐसे केस में क्या लॉकर की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होगी, कस्टमर की होगी या फिर या फिर बैंक की होगी? एनीवन फटाफट जवाब दीजिएगा, किसकी जिम्मेदारी होगी, कस्टमर, ठीक है, कस्टमर या फिर बैंक की? गाइस कस्टमर या फिर बैंक की किसकी जिम्मेदारी होगी अगर कल को लॉकर में डकैती पड़ जाता है तो? ऐसे केस में भारती मैम आप बेटा एस पब्लिकेशन की बुक है, आप उसको एनरोल करा सकते हो, इसमें अभी हम आपको बता रहे हैं। अच्छा श्रुति, ओके ओके ओके, कोई नहीं श्रुति प्लीज, तो आप डेली कैरी करना बेटा, अगर आपको समझ में आ रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप डेली आओ, कोई डाउट नहीं, क्वेश्चन आपके इंग्लिश में ही रहेंगे, बट एक्सप्लेन करने का तरीका जो होगा, ठीक है, वो हम आपको कुछ मिला के मिक्सअप मिक्स करके आपको अपडेट करा देंगे श्रुति, डोंट वरी, ठीक है। जी हाँ शिवशंकर भाई, ऑफकोर्स मेरी क्लास से कंप्लीट करा देंगे, पूरा का पूरा अपडेट कराएंगे, ठीक है। यहां पर बेटू कस्टमर की जिम्मेदारी होती है, आप जब फॉर्म फिल करने जाओगे ना तो ऐसे कुछ सिंबल्स देखोगे आप, इसका मतलब होता है टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई, ऐसे तो लिखा होता है ना टीएनसी अप्लाई, लिखा होता है ना टीएनसी अप्लाई, तो ये चीजें ध्यान रखना है आपको, वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। Next point, the first company to get RBI permission to open white label ATM. Guys नहीं भारती, अभी शॉर्टेज है, अभी शॉर्टेज है। हर्ष भाई कंप्यूटर की भी क्लास आपकी चलेगी, हर्ष महाजन कंप्यूटर की भी क्लास चलेगी आपकी। पवन संगवान सर बहुत सारी डिटेल्ड है, हम इसको समझाएंगे क्यों लेता है रेंट आपसे, ठीक है, हम बताएंगे। आप अगर बैंकर होते तो क्या करते? हाँ परचम में पड़ी थी सर, ओके फुल, अच्छा ओके ओके, हाँ Shobhit of course topic wise cover होगा यार। केशव केसरी सर थ्री आवर्स की क्लास नहीं है, ऐसा कहाँ यार, आपकी रीजनिंग होगी, इंग्लिश होगी, मैथ होगी, जीए होगा, चार तो ये होगा, कंप्यूटर पांच, पांच घंटे की क्लास होगी, पर डे एक एक घंटे क्लास चलेगी पर सारे सब्जेक्ट्स की। Guys exactly it's correct answer is Tata Indicash, ठीक है, Tata Indicash is the correct answer. White label ATM किस कंपनी ने परमिशन दिया आरबीआई ने, आ, किस कंपनी को दिया है आरबीआई ने व्हाइट लेबल ATM ओपन करने के लिए? तो टाटा इंडी कैश। क्लियर है दोस्तों?
राज, अब यहां पे देखो, यहां पर क्या है आपका बहुत सारा चीज क्या होगा ना मेरे दोस्त कि आ, ऐसे समझ लो कि कंप्यूटर का कुछ देखो आ भी सकता है, पांच क्वेश्चन आने को आ जाए, क्या पता दस क्वेश्चन आने को आ जाए, क्या पता एक भी ना आए, ठीक है, क्योंकि इसमें जीए के साथ ही रिलेट करके आ रहा है, जीए के साथ ही रिलेट करके आ रहा है, तो इस चीज के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है यार यहां पे। हाँ आकांक्षा मैम, सीबीओ इंटरव्यू के लिए भी प्रिपरेशन के लिए क्लासेस है, मेरे को टाइम देना, अभी हम आपसे बताते हैं कहां पर क्लासेस है, क्या है। Next point, ATM setup, ATM setup owned and operated by non banks are called. दोस्तों गैर बैंकों द्वारा स्थापित, स्वामित्व और संचालित ATM को कहा जाता है। दोस्तों ATM जैसे किसके द्वारा, pink label ATM, white label, brown label, MLA कुछ होता नहीं है, या नन ऑफ the above. दोस्तों यहां पे क्या हुआ है, किसके द्वारा, तो नॉन यानी owned and operated by non bank, जो बैंक नहीं होते तो उनके द्वारा जो ATM लगाया जाता है वो क्या होता है, व्हाइट लेबल ATM होता है। क्या होता है, व्हाइट लेबल ATM, ठीक है। रितु मैम, अगर हम प्रीवियस ईयर पैटर्न की बात करें बेटा, तो वहां पर बैंकिंग आया हुआ है, बैंकिंग के से क्वेश्चन ज्यादा पूछे हुए हैं, हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी करा रखा है, तो आप एक बार देख सकते हो वीडियो को, ठीक है। और हम यहां पर जो ये बैच है, इस बैच में हम आपको टोटल कंप्लीट कराएंगे, आपका करंट भी होगा और बैंकिंग भी होगा, ठीक है, दोनों फोकस्ड होंगे। तो दोस्तों ये white label ATM, guys white label ATM किसके द्वारा लगाए जाते हैं, एनबीएफसीज के द्वारा। एनबीएफसीज का पूरा नाम क्या है, non banking, guys non banking financial companies, non banking financial companies, NBFCs. Guys NBFCs आते हैं किसके अंडर में रजिस्टर्ड होते हैं, तो ये रजिस्टर्ड होते हैं यार कंपनीज एक्ट 1956, यानी कि आज में क्या चल रहा है, 2013 के अंडर में रजिस्टर्ड होके आते हैं, ठीक है। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है क्या एनबीएफसी आरबीआई के किस एक्ट के अंडर में इसके बारे में मेंशन किया गया है या कुछ भी, तो वो सारी चीजें कुछ नहीं, सारा कुछ अर्पित, सब कुछ कस्टमर की जिम्मेदारी होती है, ना कि बैंक की जिम्मेदारी होती है, ठीक है। सब कुछ बैंक की जिम्मेदारी, कस्टमर की जिम्मेदारी होगी, ना कि बैंक, क्योंकि बैंक पहले से करवा देता है कि कोई भी मिसहैपनिंग होगा उसकी जिम्मेदारी बैंक की नहीं होगी। आप कितना निकाल रहे हो, कितना जमा कर रहे हो, वो मैटर कर जाता है। Next question, the facility not available in BSBDA. दोस्तों बीएसबीडीए का पूरा नाम basic saving, guys basic saving bank deposit account, basic saving bank deposit account, bank deposit account, ठीक है, basic saving bank deposit account. अगर हम इसकी बात करें तो दोस्तों इसमें ये आया कब था, 2012 में आया था। किसको नाम, किसका नाम बदल के, तो दोस्तों आपको बता दें नो फ्रिल्स, नो फ्रिल्स कब आया था, 2005 में। इसी का नाम बदल के 2012 में क्या रखा गया, तो आपको याद रखना है बीएसबीडीए, ठीक है, basic saving bank deposit account. इसमें कौन सी फैसिलिटी नहीं अवेलेबल है, डिपॉजिट अमाउंट अवेलेबल है, विड्रॉ ऑफ कैश अवेलेबल है, ATM कार्ड अवेलेबल है, विड्रॉल From facility, exactly withdrawal form facility भी अवेलेबल है आपका। तो यहां पर ऑप्शन ई हो जाएगा, all facilities are available, all above facilities are available. Exactly यार, वेल डन, बहुत अच्छे, सुपर। 2012 में लाया गया था बेटा, किसका नाम बदल के, तो दोस्तों किसका, तो आपको नो फ्रिल्स का नाम बदल के लाया गया था। 2005 में आया था नो फ्रिल्स, उसी को 2012 में बीएसबीडीए कर दिया गया। ठीक है, छह महीने का कर लो हर्ष, छह महीने का। ठीक है, next point, A saving account or current account is classified as inoperative or dormant if there are no transactions in the account for over a period of how many years? ये आपको क्या करना है, ये आपका होमवर्क वाला क्वेश्चन है, आपको जवाब देना है, कमेंट सेक्शन में जवाब देना है। और बेटू इसका पीडीएफ जो है आपको मिल जाएगा किस पे, तो वैभव सर, आपको याद रखना है टेलीग्राम ग्रुप वैभव सर, याद रखना टेलीग्राम ग्रुप का नाम है वैभव सर बैंकिंग अवेयरनेस। क्या है? बैंकिंग अवेयरनेस। आप ज्वाइन कर सकते हो यहां पर, इस ग्रुप में आपको सारी चीजें अवेलेबल हो जाएंगी। अभी एक, अभी दो तीन, अभी आपको पीडीएफ हमने नहीं शेयर किया, कल वाली क्लास का, परसों वाली का हम शेयर कर देंगे। कल और परसों तो हमने आपको डिटेल बताया था, सिलेबस बताया था, वो सारा कुछ शेयर कर देंगे हम आपको, ठीक है। तो दोस्तों थैंक यू, आज के लिए फिलहाल इतना ही। अब आपको हम यहाँ पे बता दें क्या कि आ, क्या है, कैसे है, कहां से एनरोल करा सकते हैं। दोस्तों उसके लिए हम आपको बता दें adda247.com पर, भाई चल जा, हाँ 247.com पर जाना है आपने, ठीक है। और इसमें जाके आपको दिखेगा या IDBI, IDBI के ऊपर क्लिक करना है। ये आपका बैच है, असिस्टेंट मैनेजर ज्वाइन करोगे तो एग्जीक्यूटिव ऑटोमेटिकली आपका कवर हो जाएगा। असिस्टेंट मैनेजर में जाते हो आप एग्जीक्यूटिव भी ज्वाइन कर सकते हो, ऐसा नहीं है। आप व्यू ऑफर्स पर जाते हो, इसका पेपर बहुत अच्छा होने वाला है, ये अच्छा जॉब है, अब नो डाउट पिछले बार के बहुत सारे कैंडिडेट अभी हम आपको मिलाएंगे भी उनसे। तो आप यहाँ पे कोड अप्लाई कर सकते हो, कौन सा, वाई थ्री जीरो सेवन, ठीक है, वाई थ्री जीरो सेवन कोड लगा के अप्लाई कर सकते हो, तो ये हो जाएगा आपका वन फाइव सिक्स थ्री, ठीक है। यहां पर आपको सारा कुछ अपडेट हो जाएगा, यानी कि इसमें आपके लाइव क्लासेस मिलेंगे, रीजनिंग, इंग्लिश, मैथ, जीए और कंप्यूटर, सब कुछ मिलेगा इतने में ही, ठीक है। और दोस्तों अगर आप चाहो तो आप बैंक महापैक के थ्रू भी इनरोल करा सकते हो। बैंक महापैक अगर आपको बुक, ई बुक चाहिए, तो ऑनलाइन लाइव टेस्ट चाहिए, मॉक चाहिए, सब कुछ चाहिए, तो बेटू आपको यहां पर भी अपडेट हो जाएगा बैंक महापैक में। इसके थ्रू गाइस जाके आप क्या कर सकते हो, एनरोल करा सकते हो। ये आपका सिक्स मंथ का अगर हम देखें तो 14,499 का अमाउंट शो कर रहा है, एक्चुअल इतना है नहीं। ये वाई थ्री जीरो सेवन कोड अप्लाई करना, यहां पर हो जाएगा ये ट्रिपल थ्री फोर का। इसमें IDBI रहेगा, इसमें IDBI आपका आरआरबी, आपका सारा कुछ मिलने वाला है। इसके अंडर में क्या मिलेगा आपको हम बता दें, IDBI मिलेगा, इसमें आपको आरआरबी का एग्जाम मिलेगा, इसमें आपको एसबीआई मिलेगा, इसमें आपको नॉर्मल कोई सा भी एग्जाम, एनी एनी बैंक एग्जाम, ठीक है, कोई सा भी, या फिर यहां पे लिख सकते हो ऑल बैंक एग्जाम एक्चुअली, ठीक है, यहां पर आप ये लिख सकते हो आप क्या कि नॉर्मल, फिर से बोल दे रहे हैं IDBI, ठीक है, आपका आरआरबी और SBI and all bank exam, सभी बैंक एग्जाम आपको अवेलेबल होंगे इसके अंडर में। और केवल एक चीज नहीं, इसमें मॉक भी मिलेगा आपको, मॉक, ठीक है, प्लस लाइव क्लासेस एंड और तो और आपका रिकॉर्डेड क्लासेस भी अवेलेबल रहेंगे सारे सब के सब। इंडिविजुअल बैच आपको एनरोल कराने से झंझट ही खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप यहां पे देख सकते हो, ये आपका आरबीआई ग्रेड। अब देखो बुक की बात कर रहे थे ना आप लोग, बुक में दोस्तों आप यहां पे जाना और बुक में आते हो तो आ, एक मिनट हम आपको दिखा देते हैं बुक के लिए। आप इनफैक्ट बुक के लिए आपका क्या है, जैसे आप ये जाते हो यहां पे सर्च कर लेना बुक का, ठीक है, बैंकिंग, एक मिनट बुक तो दिख ही नहीं रहा है सारे जो, एक मिनट जो भी बुक है आप यहाँ पे देख सकते हो, इनरोल करा सकते हो बुक में भी, बुक आपका घर पे कुरियर हो जाएगा, ठीक है। अगर आप बैंकिंग में जाते हो तो बैंक में जाके आपका बुक के सेक्शन में जाके आप बुक की देख सकते हो। कहाँ गया, एक मिनट, यहाँ दिख नहीं रहा है एक्चुअली, चलो जो भी है आप देख लेना यहाँ पर, ठीक है। आपका जो भी है आ, आपको बुक के लिए आपको बता दें, आ, जैसे कि आपका ये ये सारे बुक हैं, एस एस क्वांट भी है, टॉपिक वाइज होगा Peter Marshall sir, topic wise, हम टॉपिक वाइज ही करा रहे हैं, इंडिविजुअल टॉपिक करा रहे हैं, like types of ATM, ATM से मैंने क्वेश्चन कराया, ठीक है, अकाउंट से मैंने क्वेश्चन कराया, लोन से हम क्वेश्चन कराएंगे, तो यानी कि टॉपिक वाइज ही तो चल रहा है ना। ये आपके यहां पर, यहां पे, वहां पर आपको जो पेड बैच होगा वहां पर इंडियन बैंकिंग हिस्ट्री, उसमें से अंडर में जितने सारे टॉपिक हो सकते हैं उसको डिटेल इन डिटेल जैसे एक्सप्लेन करते हैं हम लोग वहां पर। यहां तो एमसीक्यूज होगा, वहां पर क्या होगा एक्सप्लेन कराएंगे पेड बैच में, आप देख सकते हो। यहां पे इतना टाइम नहीं मिलता मेरे भाई कि हम आपको टॉपिक्स पूरा का पूरा अपडेट करवा लें, क्योंकि अभी आप कुछ लोग यहां पे कमेंट कर रहे थे कि आ, सर थोड़ा इस फास्ट कीजिए, जल्दी कीजिए, अब उन उस हिसाब से नहीं हो पाएगा, आपको पता है ना। देखो ये हम बैंकिंग की बात करें, जीए की नया अपडेट है, तो आप दोस्तों बुक के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। देखो बुक अगर आज आज आपको ऑफ है, बुक और टेस्ट सीरीज के लिए आपको कोड आपको याद रखना है क्या, ठीक है, कोड आपको याद रखना है Y307S code, ये आपको बुक के लिए है, इसके ऊपर मैक्सिमम डिस्काउंट आपको ग्रैब कर सकते हो आज में, आज आज के दिन स्पेशली, ठीक है। अगर आपको इस पब्लिकेशन की पूरी बुक ऑर्डर करनी है तो दोस्तों आप जाना और एस पब्लिकेशन बुक के ऊपर Y307 code लगा के ले सकते हो। इसमें पांच बुक का सेट है, कितने बुक का, फाइव बुक का, जिसमें जिसमें आपको ये सारी चीजें देखो यहां पर रखी हुई थी, हम आपको बता दे रहे हैं, तो ये आपको सारी चीजें अवेलेबल हो जाएंगी, आपके घर पर ये कुरियर भी हो जाएगा, ठीक है।
Within one week and to maximum to ten, मतलब सेवन टू टेन डेज इसके अंदर में क्या होगा, आपका घर पे आपके पहुंच जाएगा ये, ठीक है। और दोस्तों अगर आप लाइव क्लास इनरोल कराना चाह रहे हो, लाइव क्लासेस के लिए जैसे, तो आपको पता होगा यहां पर आपको कोड अप्लाई कर सकते हो वाई थ्री जीरो सेवन कोड, ठीक है। आपकी बैच तेरह, तेरह जून से स्टार्ट होने जा रहा है, जो पहली क्लास आई थिंक मेरी ही होगी, हम स्टार्ट करें मॉर्निंग में। तब तक के लिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, कल फिर से लेके आएंगे इसका, और जो जो टॉपिक होंगे वो थंबनेल के ऊपर लिखा होगा, वहां से रिलेट करके क्वेश्चन हम आपसे डिस्कस कराएंगे, बेसिक टू एडवांस जितना अच्छा हो सकता है। तो थैंक यू दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आप सभी भाई प्लीज आप सभी लोग क्लास को लाइक कर लिया करो, ताकि आ, आप लोगों के लाइव लाइक्ड वीडियो में ये पढ़ा भी रहे और कोई डाउट भी हो तो हम वहां से आपका अपडेट कर सकें, ठीक है। आप अपडेट कर सको और ग्रुप में ज्वाइन कर लो, डायरेक्ट आप मेरे से मैसेज करके बात भी कर सकते हो। तो थैंक यू दोस्तों, हर हर महादेव, Radhe Radhe, love you to all, bye bye, take care, have a great day. Thank you दोस्तों, बाय, टेक केयर।